Hey guys, welcome to my channel. आज हम बहुत ही ज़्यादा soft स्पॉन्जी गुलाब जामुन बनाएंगे और बहुत ही कम सामान से बनाएंगे और बिना Milk Powder, मावा, बेकिंग सोडा, Baking powder के भी ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं। मेन प्रॉब्लम आती है कि इसे बनाने में बीच में गुठली सी बन जाती है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड बनते हैं। तो आज हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। घी निकालने के बाद जो खुरचन बच जाती है उससे हम ये गुलाब जामुन बना के तैयार करेंगे। मैंने अभी-अभी घी निकाला है और ये खुरचन देखिए ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, तो इसे हम गुलाब जामुन बनाएंगे। खुरचन को एक प्लेट में निकाल के इस तरीके से हम स्मूथ कर लेंगे और इसमें हमें घी नहीं डालना पड़ेगा। ये देखिए ऑलरेडी इसमें घी है। और इसको बाइंडिंग देने के लिए हम इसमें मैदा मिलाएंगे। सबसे पहले एक स्पून हम इसमें मैदा मिलाएंगे और धीरे-धीरे करके मिलाएंगे। जितनी रिक्वायरमेंट होगी उतना ही मैदा हम इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमने इसका सॉफ्ट सा डो बना के तैयार करना है, ना ही ज़्यादा हार्ड होना चाहिए और ना ही चिपचिपा सा होना चाहिए। तो ये देखिए अभी भी मुझे ये थोड़ा सा चिपचिपा सा लग रहा है और इसमें हम एक चम्मच और मिलाएंगे और इस तरीके से धीरे-धीरे मैदा मिलाने से हमें पता रहेगा कि हमने कितना मैदा मिलाना है, जिससे कि सॉफ्ट सा डो बनके तैयार हो जाएगा। तो हमने इसे आटे की तरह बहुत ज़्यादा गूंथना नहीं है, इस तरीके से हमें सॉफ्ट हाथों से इसे मलना है। और ये देखिए एक चम्मच मैंने और मिलाया है, तो इसमें मैंने तीन चम्मच मैदा मिला लिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। और इस तरीके से सॉफ्ट सा डो बना लेंगे हम। ये देखिए ये बंध रहा है, ना तो ये बहुत ज़्यादा चिपचिपा है और ना ही ये बहुत ज़्यादा हार्ड है। इसी तरीके का डो हमने बनाना है। और दस मिनट के लिए इसे ढक के रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। चाशनी बनाने के लिए हम इसमें दो कप चीनी लेंगे और जितनी हम चीनी लेंगे उतना ही हम इसमें पानी मिक्स करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक या दो तार की कोई चाशनी नहीं बनानी है। दो कप पानी डालने के बाद आप इसमें छोटी वाली इलायची को भी क्रश करके डाल सकते हैं और सैफरन को भी डाल सकते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। फुल फ्लेम पर चीनी को मेल्ट कर लेंगे। तीन या चार मिनट लगेंगे इसे मेल्ट होने के लिए। और ये देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और अब हमने इसे पाँच मिनट के लिए फुल फ्लेम पर पकाना है। और इस तरीके से जब हम चाशनी बनाते हैं तो गुलाब जामुन बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बनते हैं। तो हमने चाशनी की कंसिस्टेंसी इतनी रखनी है कि जैसे ये तेल के जैसा चिपचिपा हो। ये देखिए इसमें कोई हमने एक दो तार की चाशनी नहीं बनाई है, ये चिपचिपा सापन है। और बस हम गैस को ऑफ कर देंगे और ढक के रख देंगे।
और 10 मिनट हो गए हैं, डो भी बहुत अच्छे से सेट हो गया है और अब हम इसकी बॉल्स बना लेंगे। तो बॉल्स आप अपने अकॉर्डिंग छोटी या बड़ी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर छोटी बॉल्स बना रही हूँ। ये आटा बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। तो ये देखिए कितने अच्छे तरीके से बॉल्स बन रही हैं, कोई भी इसमें क्रैक्स नहीं है और ये बहुत ही इजीली बन जाएंगी क्योंकि हमने आटे को बहुत ही हल्के हाथ से गूँथा था। तो इस तरीके से हम सारी बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे। आपको भी इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बहुत ही आराम से ये बॉल्स बन जाएंगी। इन केस अगर आपकी बॉल्स में दरार आ रही हैं, वो फट रही हैं, तो डो ठीक से नहीं बना है, तो उसे आप अच्छे से स्मूथ कर लें। जितना डो सॉफ्ट और स्मूथ रहेगा उतनी ही बॉल्स बहुत ही अच्छी बनेंगी और जिससे गुलाब जामुन बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो ये देखिए सारी बॉल्स बना ली हैं। गुलाब जामुन फ्राई करने के लिए फ्राई पैन में ऑयल डाल लेंगे और ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। एक बॉल को डाल के चेक कर लेंगे जिससे हमें ऑयल की हीट का पता चल जाएगा। तो ये देखिए डालते ही एकदम से ये गोल्डन ब्राउन नहीं हुआ है, ये धीरे धीरे सिक रहा है। इसका मतलब हमारा ऑयल एकदम परफेक्ट गर्म है। और इसी तरीके से हम गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे और सारी बॉल्स को डाल देंगे और इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे। और इस तरीके से फ्राई करने में हमें सात से आठ मिनट लगेंगे और ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। और हमने गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई बिल्कुल भी नहीं करना है, इससे ये बाहर से तो गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे लेकिन अंदर से इनमें कच्चापन रहेगा, जिससे गुलाब जामुन अच्छे नहीं बनेंगे और बीच में इनके गुठली सी बन जाएगी जो कि खाने में बहुत ही बेकार लगती है। तो इसीलिए हम इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन करेंगे। हीट चेक करने के लिए जो गुलाब जामुन डाला था ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है, इसे चाशनी में डाल देंगे। और दूसरे गुलाब जामुन को भी इस तरीके से हम स्पून से उलटते पलटते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सिक जाएं। और ये बहुत अच्छे से सिक गए हैं, गोल्डन ब्राउन कलर इनका आ गया है। और अब हम इनको निकाल लेंगे और सीधा हम इसे चाशनी में डाल देंगे। और सारे गुलाब जामुन को निकाल कर हम गरम चाशनी में डालते जाएंगे। और दूसरे बैच के गुलाब जामुन को भी फ्राई कर लेंगे। और इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि ऑयल बहुत ही ज़्यादा गर्म ना हो। और इन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसे हम गर्मा गर्म चाशनी में डालते जाएंगे। तो ये देखिए ये कितने प्यारे कलर के हो गए हैं और इसे हम चाशनी में डालते जाएंगे। और दो घंटे के लिए हम इसे ढककर रख देंगे। दो घंटे बाद चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे गुलाब जामुन सेट हो गए हैं। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बने हैं।
आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। और अगर आपको ये गुलाब जामुन गरम पसंद है तो आप इसे उसी फ्राई पैन में ही रहने दीजिए और पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर इसे गरम कर लीजिए और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं गरम वाले गुलाब जामुन भी। तो आप जिस तरीके से खाना चाहते हैं आप उस तरीके से खाएं, गरम खाएं या फिर आप इसे ठंडे करके खाएं, ये दोनों तरीके से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप इसे तो ज़रूर ही बनाएं और इसे अब हम सर्व कर लेंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी हैं, जूसी हैं और इनमें गुठली बिल्कुल भी नहीं है, अंदर से बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट हैं। ये देखिए कितने स्मूथ हैं ये और ये पूरे जूसी हैं। आप इस तरीके से इसे ज़रूर बनाएं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी इसे बनाने में। और बिना बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा के भी कितने ज़्यादा ये सॉफ्ट बने हैं। आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं। और कितने कम सामान में इसे हमने बनाया है। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और जल्द ही मिलते हैं ऐसी ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.